दोस्तों शिर्ट गनेश चैनल पर आपका एक वर फिस्ते स्वागत करती हूं आज हम आपको बनाना सिखाएंगे पावबाची सो देखिए इसे बनाने के लिए हमें किनकी चीज़ों की ज़रूत है सबसे पहले मैंने लिया है ये चार मैंने आलू लिये इसे वाल लिया है और कदू कस कर लिया है मीडियम साइज के बहुत ज्यादा बड़े नहीं है आप अगर ज्यादा बनाने चाते हो तो ज्यादा मिले सकते हो एक मीडियम साइज का प्याज लिया च्छोट चुकड़ों में काट लिया है तीन मैंने लालंके टमाटे लिये थे उसे भी च्छोट च बीस्त में हरी है, बीस्त में पीली है, आप कोई भी सिम्ला मिर्च ले सकते हो, उसे शुट सो टुकड़ों में काट लिया है, एक टॉरी मैंने बॉइल की हुए, मटर के दाने लिये है, नम के लिए सौधन सार, पावबाजी मसाला एक बड़ी चमच लिया है, धनिया पत्ती लिए है, एक बड़ी चमच और मैंने ये बटर लिया है, एक टुकड़ा और सुर्ज मुकजा तेल लिया है, सो चलिए बनाना शुरू करते हैं, इधर मैंने एक नौनस्रीक पैन लिया है, उसे गर्म करने के लिए रख दिया है, सबसे पहले हम उसमें तक्रीवर एक चमच चोटी तेल का डालेंगे, और साथ में ये बटर डाल देंगे, इसे हलका सा बेल्ट होने देते हैं, देखिए बटर हमारा हलका सा बेल्ट हो चुका है, सबसे पहले हम अधरक लसन की पेस्ट को हलका सा बुनेंगे, बहुत ज्यादा नहीं बुनना हलका सा बुनेंगे, प्याज भी डाल देते हैं और यह मिची भी डाल देते हैं आपकी यह सारे चीज़े हमारी जल्दी से पक जाएं इसे हल्का सा हमें पकाना है बहुत ज्यादा नहीं पकाना बीच-बीच में इसे चेक करते रहना है देखिए एक वार चेक कर लेते हैं श्मीला बिर्शे लाल पनाल की आपड़े isi लिए सबी मुटा बेके सब्सक्राइब और पली है आर्वे साथ श्मीला यूजे मटण सकते हो अपनली bulbिछ में करके आचा लिए uphill है देखिए को सब्सक्राइब लाग शीड़ी और शारां से मिक्स कर देते हैं तमाटर को नर्म होने तक पकाना है जितनी हमारे यहां नर्म नहीं हो जाते हैं हमें उतनी देर इसे पपने देना है तो बीच-बीच में इसे चाह करते रहेंगे देखिए बाजी को एक बार चाह कर लेते हैं अब हम इसमें कटा हुआ धन्या भी डाल देते हैं और ये प्रैस की हुए अलूवी इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब देखिए सबी चीजों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है अब हम क्या करेंगे एक मैश्र के सहारे से अच्छी तरह से मैश करेंगे इसमें पानी हम बिल्कुल अभी नहीं डालेंगे ने तो अच्छी तरह से सबजी मैश नहीं होंगी बिना पानी ही मैश करना है अच्छी तरीके से, देखिए मैंने सबी चीज्जों को मेश कर लिया है मेश्टर के साहरे, आप हम इसमें पानी डालेंगे, दो गलास हम इसमें पानी के डालेंगे, आप चाहे तो ज्यादा भी डाल सकते हो, अगर आप भाजी को पतला पसंद करते हो, तो थोड़ा और डाल स करते हो, आदा गलास, इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, और थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे, देखिए भाजी हमारे बन चुकी है, मैंने इसे 5 मिट और पकाया है, अब हम इसे एक बहुल में निकाल लेगते हैं, और पाउ को त्यार करते हैं, देखिए भाज और तब हमारा गर्म हो चुका है, अब हम इसमें थोड़ा सा मक्षन डालेंगे, इसे हलका सा मेल्ट होने देंगे, देखिए मक्षन हमारा हलका सा मेल्ट हो चुका है, अब हम इसमें अरा धनिये डाल देंगे, थोड़ा सा, इससे इसके टेस्ट बहुत आता है, बढ़ बढ सब्कू और वहसा गर्म करेंगे दिछाreens कने हैं कि विखे उतैंकर नियुंद हेदर कहा त्रीके जानों की सब्सक्राइग कोव मांलना विद द्रोट्री हों करता है देखिए पाव हमारे काफी क्रिस्मी हो चुके हैं गैस को बंग कर देते हैं इसे एक प्लेट में निकार लेते हैं देखिए मैंने पाव को सिखकर एक प्लेट में डाल लिया और भाजी को भी एककटोरी में तब तक के लिए नमस्कार